नमस्कार, VKBNews के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को ED ने किया गिरफ्तार। संतोषजनक जवाब देने के चलते देशमुख की गिरफ्तारी। सीपीडब्ल्यूडी कॉलोनी में झुलसने से तेरह वर्षीय बालक की मौत। दिवाली की तैयारी कर रहा था परिवार, खुशियां मातम में बदली। और आईडीबीआई बैंक से तिरसठ करोड़ की धोखाधड़ी मामले में उद्योजक लोढ़ा पर सीबीआई की रेड। सीबीआई की टीमों ने Nagpur के ठिकानों पर की छापेमारी।
और अब खबरें विस्तार से।
महाराष्ट्र वसूली मामले में ED का सबसे बड़ा एक्शन, पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को किया गया गिरफ्तार। वसूली मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई करते हुए महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को गिरफ्तार कर लिया है। बारह घंटे की पूछताछ के बाद ED ने पाया कि देशमुख की तरफ से किसी भी सवाल पर संतोषजनक जवाब नहीं दिए गए। ऐसे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और अब उन्हें कोर्ट में पेश करने की तैयारी है। सौ करोड़ की वसूली मामले में ED ने बड़ी कार्रवाई करते हुए महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को गिरफ्तार कर लिया है। बारह घंटे की पूछताछ के बाद ED ने पाया कि देशमुख की तरफ से किसी भी सवाल पर संतोषजनक जवाब नहीं दिए गए। ऐसे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और अब उन्हें कोर्ट में पेश करने की तैयारी है। जानकारी के लिए बता दें कि अनिल देशमुख सोमवार को सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर खुद ED दफ्तर पहुंच गए थे। इससे पहले कई बार उन्हें ED द्वारा समन भेजा गया था, लेकिन वे पूछताछ में शामिल नहीं हुए। लेकिन सोमवार को वे ED दफ्तर भी पहुंचे और फिर पूछताछ में शामिल हो गए। ED ने पूरे बारह घंटे तक देशमुख से सवाल जवाब किए, लेकिन क्योंकि कोई भी जवाब ED को ठीक नहीं लगा, ऐसे में देशमुख की गिरफ्तारी हो गई। ED ने स्पष्ट कहा है कि महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री ने जांच में सहयोग नहीं किया। खबर ये भी है कि गिरफ्तारी से पहले अनिल देशमुख का बयान दर्ज किया गया था। उन तमाम आरोपियों के बयान भी देशमुख के सामने रखे गए थे जिनका इस अपराध में सक्रिय योगदान था, लेकिन देशमुख किसी भी सवाल पर स्पष्ट जवाब नहीं दे पाए। वे सिर्फ आरोपों का खंडन करते रहे, लेकिन ED ने अपनी जांच के आधार पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। सिविल लाइंस की सीपीडब्ल्यूडी कॉलोनी में सोमवार की दोपहर बेहद दर्दनाक हादसा हुआ। एक बच्चे की नासमझी उसी की जान पर बनाई। परिवार दीपावली की तैयारी पर पकवान बना रहा था। इस दौरान बच्चे ने गैस का पाइप खींच लिया।
आग लग गई और वह बुरी तरह झुलस गया। उसे बचाते समय नानी भी झुलस गई। झुलसे बालक को उपचार के लिए अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया। इस घटना से पूरे इलाके में शोक का माहौल है। मृतक सीपीडब्ल्यूडी कॉलोनी निवासी तेरह वर्षीय कुलदीप मनोज सिंह राजपूत बताया गया। बिल्डिंग के तीसरे माले पर वह अपनी नानी सुषमा गोपाल सिंह कश्यप, मामा श्याम सिंह कश्यप और मामी के साथ रहता था। कुलदीप डेढ़ वर्ष का था जब उसके माता पिता अलग हो गए। माँ रायपुर में ही रहती है, इसलिए वह बच्चा पिछले ग्यारह वर्षों से अपनी नानी और मामा के साथ ही रहता था। माँ उससे मिलने Nagpur आती थी। आगामी बुधवार को भी माँ उससे मिलने Nagpur आने वाली थी। परिवार दिवाली की तैयारियों में जुटा हुआ था। सोमवार की दोपहर बारह बजे के दौरान नानी सुषमा और मामी आराधना घर में दीपावली के पकवान बना रही थी। मनोज भी यही खेल रहा था। वह बार बार चूल्हे के गैस पाइप को हाथ लगाकर नानी और मामी को डरा रहा था। सुषमा ने उसे ऐसे करने पर फटकार भी लगाई, लेकिन कुलदीप मस्ती किए जा रहा था। इस बीच आराधना अपने दो वर्ष के बेटे अर्थ को शौचालय ले गई। कुलदीप ने अचानक गैस स्टोव का पाइप खींच लिया और आग लग गई। पाइप के सामने वही खड़ा था और उसके कपड़ों में आग लग गई। सुषमा ने अपनी जान की परवाह नहीं की और कुलदीप के कपड़ों में लगी आग बुझाते समय वो भी झुलस गई। चीख पुकार सुनकर आराधना भी गैस की तरफ दौड़ी। उन्होंने शोर मचाकर पड़ोसियों को मदद के लिए बुलाया। घटना की जानकारी दमकल विभाग को दी गई। खबर मिलते ही सदर पुलिस मौके पर पहुंच गई। बुरी तरह झुलसे कुलदीप और सुषमा को उपचार के लिए अस्पताल रवाना किया गया। दमकल विभाग की टीम मौके पर पहुंची और घर की आग बुझाई गई। डॉक्टरों ने जांच कर कुलदीप को मृत घोषित कर दिया। सुषमा का उपचार जारी है। घर का अनाज, कपड़े और घरेलू सामान भी इस हादसे में जल गया। परिजनों ने कुलदीप की मां को घटना की जानकारी दी। वो तुरंत Nagpur के लिए रवाना हो गई। सदर पुलिस ने आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर जांच आरंभ की है। इस हादसे से केवल कश्यप परिवार ही नहीं, परिसर के नागरिकों की दिवाली भी फीकी पड़ गई है। नादान कुलदीप तो अपने अल्हड़पन में नानी और मामी को सता रहा था। उसे जरा भी अनुमान नहीं होगा कि इस मस्ती में उसकी जान भी जा सकती है। आईडीबीआई बैंक से तिरसठ करोड़ की धोखाधड़ी के मामले में सोमवार को सीबीआई की अलग अलग टीमों ने Topworth steel and power private limited company के संचालकों पर मुंबई, Nagpur और दुर्ग सहित नौ स्थानों पर छापेमारी की। आईडीबीआई बैंक के महाप्रबंधक ने इस संबंध में सीबीआई के मुंबई कार्यालय में शिकायत की थी। 28 अक्टूबर को सीबीआई ने मुंबई के वर्ली में स्थित टॉप वर्थ कंपनी और उसके संचालक श्रीराम टावर, एलआईसी चौक निवासी सुरेंद्र चंपालाल लोढ़ा, मुंबई निवासी अभय नरेंद्र लोढ़ा, अश्विन नरेंद्र लोढ़ा और दुर्ग छत्तीसगढ़ निवासी नितिन गोलेचा के खिलाफ विविध धाराओं के तहत आपराधिक षड्यंत्र रचने और धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया था। इसके तुरंत बाद सीबीआई की अलग अलग टीमों ने कंपनी के कार्यालयों और निदेशकों के निवास स्थानों पर छापेमारी की। सोमवार की सुबह ही एक टीम Nagpur पहुंची। श्रीराम टावर में स्थित टॉपवर्थ स्टील के कार्यालय और सुरेंद्र लोढ़ा के निवास पर दबिश दी गई। इसके अलावा मुंबई और दुर्ग में भी छापेमारी करके प्रकरण से जुड़े दस्तावेज भी जब्त किए गए।
सीबीआई के प्रवक्ता ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि आरोपियों ने साजिश रचकर आईडीबीआई बैंक के साथ धोखाधड़ी की। बैंकों के संघ के तहत मिली विभिन्न ऋण सुविधाओं के जरिए ये छल किया गया। लगातार अनियमितता के जरिए ऋण लेने वाली कंपनी के खाते गैर निष्पादित परिसंपत्ति एनपीए हो गए और आईडीबीआई बैंक को करीब तिरसठ करोड़ दस लाख रुपए का नुकसान हुआ। इसके बाद बैंक प्रबंधन द्वारा फॉरेंसिक ऑडिट करवाया गया। सभी दस्तावेजों के साथ सीबीआई से शिकायत की गई। अमरावती जिलाधिकारी कार्यालय पर किसानों के समर्थन में एक अनोखा प्रदर्शन किया गया, जहां भाजपा ने किसानों को दीपावली पूर्व राज्य सरकार द्वारा मदद न करने के कारण काली दीपावली मनाई गई। इस दौरान भाजपा कार्यकर्ताओं ने जिलाधिकारी कार्यालय के बाहर भाकरी भी खाई। ज्ञात हो कि अतिवृष्टि के कारण किसानों को बड़ा नुकसान महाराष्ट्र में झेलना पड़ा है, जबकि राज्य सरकार ने मदद जारी की, लेकिन दीपावली के दो दिनों के पहले तक किसानों के बैंक में वो मदद राशि जमा न हो पाने के कारण महाविकास आघाड़ी सरकार पर भारतीय जनता पार्टी ने सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। इसी कड़ी में राज्य के पूर्व कृषि मंत्री अनिल बोंडे के नेतृत्व में ये प्रदर्शन किया गया।
आजचा दिवाळीचा पहिला दिवस, परंतु शेतकऱ्याची दिवाळी या ठाकरे सरकारच्या खोटारडेपणामुळं दुर्दैवानं अंधकारमय झाली आहे, काळी झालेली आहे. आणि म्हणून आम्ही सर्व भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते शेतकऱ्यांच्यासह आज जिल्हाधिकारी कार्यालयावर आलो आणि जिल्हाधिकाऱ्याला शेतकऱ्याचं रुमणं भेट देण्याकरता आलो. अमरावती जिल्ह्याला पहिल्यांदा मदतीपासून वगळलं, आरडाओरड झाल्यानंतर त्यामध्ये मग मदतीमध्ये घेतलं, तुटपुंजी एकशे पंचवीस कोटी रुपयाची मदत जाहीर केली आणि त्यामध्येही वरुड तालुका, मोर्शी तालुका, अचलपूर तालुका, चांदूर बाजार तालुका वगळला. हेच उद्धवजी ठाकरे पन्नास हजार रुपये देतो म्हणून सांगणारे, त्यांनी देवेंद्र फडणवीसांनी दिलेले एकोणीस हजार सहाशे रुपयाचा शब्दसुद्धा पाळला नाही. आणि आज भूतासारखे महावितरणचे कर्मचारी पाठीमागं लागले कृषी पंपाचे कनेक्शन तोडण्याकरता आणि नादुरुस्त डीपी तीसुद्धा सुधरवत नाही. आणि त्याच्यामुळं शेतकऱ्याला जगावं की मरावं ही हा प्रश्न त्याच्यासमोर आहे. तो हॅपी दिवाळी म्हणू शकत नाही.
वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
टी ट्वेंटी विश्व कप में यूएई की पिचों पर टीम इंडिया के बल्लेबाजों के बल्ले से भले ही रन नहीं निकल रहे हो और गेंदबाज विपक्षी टीम के बैट्समैन को परेशान करने में नाकाम हो, लेकिन महंगाई की पिच पर एलपीजी, पेट्रोल, डीजल, आलू, प्याज, टमाटर और खाद्य तेलों का ऑलराउंडर प्रदर्शन जारी है। रोजमर्रा के जीवन में काम आने वाली आवश्यक वस्तुओं की कीमतों ने आम आदमी की कमर तोड़कर रख दी है। आंकड़ों के मुताबिक पिछले एक साल से सरसों, सोयाबीन, सूरजमुखी, वनस्पति जैसे खाद्य तेलों में से एक आध को छोड़कर सब दोहरा शतक बनाकर खेल रहे हैं। ऊपर से आलू प्याज अर्धशतक की ओर तेजी से बढ़ रहे हैं। टमाटर तो पचास साठ रुपए पर नाबाद बैटिंग कर रहा है। पिछले महीने की बात करें तो आलू पाँच रुपए तक महंगा हुआ है। पिछले काफी समय से आलू थोक चौदह पंद्रह रुपए किलो चल रहा था, लेकिन अब इसकी कीमत थोक में ही बीस रुपए पहुंच गई है और चिल्लर में कोई भी तीस रुपए से नीचे में नहीं बेच रहा है। प्याज की कीमत अक्टूबर में लगभग दो गुनी हो गई। प्याज का खुदरा भाव तेरह रुपये बढ़कर तैंतीस से चालीस रुपए पर पहुंच गया है। अभी कीमतें इसी स्तर पर कायम है। आवक भरपूर होने के बाद भी व्यापारी भाव कम नहीं कर रहे हैं। रही सही कसर चिल्लर व्यापारी निकाल रहे हैं। चिल्लर में प्याज साठ रुपए किलो के भाव पर है। शिमला मिर्च थोक बाजार में सत्तर रुपए है, चिल्लर में तीस रुपए का भाव है। इसी प्रकार धनिया थोक में अस्सी रुपए, मेथी सत्तर अस्सी, गवार फली चालीस, कटहल करेला तीस तीस, वाल फली साठ रुपए चल रहा है, जो चिल्लर में सौ रुपए किलो बेचा जा रहा है। बैगन को छोड़ कोई भी सब्जी खाना इस वक्त मुश्किल है। सबसे ज्यादा रिकॉर्ड एलपीजी सिलेंडर, पेट्रोल और डीजल बना रहा है। एक और गृहिणियां परेशान हैं तो दूसरी ओर रोजाना काम पर आने जाने वालों का हौसला पस्त हो रहा है। एक एक परिवार में कम से कम डेढ़ हजार से लेकर तीन हजार रुपए तक का बोझ बढ़ गया है। कोराडी बिजली प्रकल्प परिसर में लोगों को बिजली कैसे तैयार होती है इसकी जानकारी देने वाला एक ऊर्जा शिक्षा पार्क साकार किया जाएगा। साथ ही बिजली बचत का संदेश भी दिया जाएगा। इस पार्क के निर्माण के लिए 125 करोड़ रुपए खर्च होगा। प्रकल्प की मंजूरी के लिए प्रस्ताव तैयार कर सरकार के समक्ष सादर करने का निर्देश ऊर्जा मंत्री ने दिया है। इस संबंध में एनआईटी कार्यालय में इस संदर्भ में हुई बैठक में सभापति मनोज कुमार सूर्यवंशी, अधीक्षक अभियंता लीना उपाध्याय, आर्किटेक्ट अशोक मोखा, कार्यकारी अभिय कार्यकारी अभियंता प्रशांत भांडारकर सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे। राउत ने कहा कि कोराडी महालक्ष्मी मंदिर में लाखों लोग दर्शन के लिए आते हैं। ऊर्जा पार्क से उन्हें यह जानकारी मिलेगी कि बिजली कैसे तैयार होती है।
लोगों को बिजली का महत्व समझ में आएगा और बचत के लिए वे जागरूक होंगे। बैठक में इंदौरा टेकानाका परिसर की नजूल की जमीन के विवाद के निपटारा करने के संदर्भ में चर्चा हुई। उन्होंने अधिकारियों को जांच कर उचित निर्णय लेने का निर्देश दिया। परिसर में स्थित भिक्षु निवास और वाचनालय निर्माण के संदर्भ में मंदिर और बौद्ध विहार के पदाधिकारियों के साथ समन्वय बनाकर मामले को निपटाने का निर्देश दिया। इंदौरा स्थित गुरु ग्रंथ साहिब प्रबंधक कमेटी का कहना है कि वहां स्थित जमीन 40 वर्षों से गुरुद्वारे की है। जगह को गुरुद्वारे के नाम करने के प्रकरण में वर्ष उन्नीस सौ पचानवे के पूर्व के जमीन मालिकी के रिकॉर्ड की जांच कर कार्यवाही करने का निर्देश उन्होंने दिया। पालक मंत्री नितिन राउत ने जिले के पेंच, करहांडला, मोगरकसा जैसे वाइल्ड लाइफ पर्यटन स्थलों में लोगों को आकर्षित करने के लिए एक व्यापक नीति तैयार करने का निर्देश बैठक में संबंधित अधिकारियों को दिया। उन्होंने कहा कि जिले से सटे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्यों के जंगलों में पर्यटक बड़ी संख्या में पहुंचते हैं, लेकिन यहां नहीं आते। उन्हें आकर्षित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दर्जे की सुविधाएं, आवागमन के साधन उपलब्ध कराने के साथ ही स्थलों की मार्केटिंग के लिए एक व्यापक नीति तैयार करें, संदर्भित प्रस्ताव तैयार कर पेश करें। बैठक में पालक मंत्री नितिन राउत ने पेंच प्रकल्प के तहत आने वाले खेत मजदूरों को भी प्रकल्पग्रस्त के रूप में घोषित करने का निर्देश दिया। विधायक आशीष जायसवाल ने रामटेक व पारशिवनी तहसील के प्रकल्पग्रस्तों की समस्या को बैठक में रखा, जिसके बाद राउत ने सालेघाट गांव के पुनर्वास के लिए समयबद्ध कार्यक्रम तैयार करने का निर्देश दिया। पेंच में जिनकी खेती गई है उन किसानों को प्रकल्पग्रस्त घोषित किया गया है, लेकिन भूमिहीन किसानों को, खेत मजदूरों को ये दर्जा नहीं मिलने से उन्हें योजनाओं का कोई फायदा नहीं मिल रहा है। खेत प्रकल्प में जाने से उनका भी रोजगार छिन गया है। वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के सिंगोरी व भानेगांव परिसर के युवाओं को खदानों में नौकरी देने का निर्देश उन्होंने दिया। इस संदर्भ में एक शिष्टमंडल ने पालक मंत्री से भेंट देकर ये मांग रखी थी। पूर्व जिला परिषद सभापति हर्षवर्धन निकोसे के नेतृत्व में शिष्टमंडल उनसे मिला था। उन्होंने बताया कि सिंगोरी के वेकोली खदान के कारण परिसर के किसानों को अनेक अड़चनों का सामना करना पड़ रहा है। ब्लास्टिंग होने से घर गिरे हैं, खेत के कुओं का स्तर नीचे चले गया है, रोजगार नहीं मिलने से युवा परेशान हैं। पालक मंत्री ने वेकोली के सीएसआर फंड से युवाओं को कौशल्य विकास के लिए योजना तैयार करने और स्थानीय को ही काम देने का निर्देश दिया। कोरोना का प्रभाव कम होने के साथ ही एक और जहां तमाम तरह की पाबंदियों से राहत प्रदान की गई है, वहीं दूसरी ओर आठवीं से स्कूल और कॉलेज भी शुरू कर दिए गए। अब सरकार पहली कक्षा से स्कूल शुरू करने की तैयारी कर रही है। ग्रामीण भागों में पहली कक्षा तथा शहरी भागों में पांचवीं से स्कूल खोले जाएंगे। पिछले दिनों शिक्षा मंत्री ने शिक्षा विभाग के अधिकारियों सहित सभी जिलों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों के साथ बैठक ली। इसमें स्कूल खोलने पर सहमति बनी। वहीं दूसरी ओर टास्क फोर्स ने भी जल्द से जल्द स्कूल खोलने के पक्ष में है। वर्तमान में आठवीं से लेकर स्कूल खुल गए हैं, लेकिन पहली से सातवीं तक के छात्र अब भी घर में ही हैं। ऑनलाइन क्लासेस को अच्छा प्रतिसाद नहीं मिल रहा है। उपस्थिति भी पचास फीसदी तक रहती है।
पिछले अठारह महीनों से घर में रह रहकर ऑनलाइन क्लास करने वाले छात्र भी बोर हो गए हैं। फिलहाल स्कूलों में दिवाली की छुट्टियां चल रही है। दस नवंबर तक स्कूल बंद है। सूत्रों की माने तो ग्रामीण भागों में पहली से और शहरी भागों में पांचवी से स्कूल खोले जाएंगे, जबकि कुछ दिनों बाद शहरी भागों में पहली से स्कूल खोले जाएंगे। शिक्षकों का कहना है कि दो सत्र बिना स्कूल के निपटने की कगार है। इससे छात्रों के भविष्य पर असर पड़ेगा। अब जब सब कुछ खुल गया है तो फिर स्कूलों पर ही पाबंदी लगाकर रखने का कोई औचित्य ही नहीं है। स्कूल खुलने के बाद से कोविड से प्रभावित होने जैसे मामले भी सामने नहीं आए हैं। यही वजह है कि अब सरकार तैयारी में जुट गई है। बताया जाता है कि दिवाली के बाद शिक्षा विभाग के अधिकारियों की बैठक होगी। इसके बाद यानी दिसंबर के पहले सप्ताह से स्कूल खोलने की घोषणा की जा सकती है। भंडारा जिले के लाखांदुर में एक जंगली सुअर का शिकार करने के चक्कर में एक मादा तेंदुए की कुएं में गिरकर मौत हो गई। मिली जानकारी के मुताबिक ये घटना महाराष्ट्र के भंडारा जिले की बताई जा रही है, जिसमें लाखांदुर वन परिक्षेत्र के दिघोरी उपवन क्षेत्र के मौजा पारडी परिसर में दो से तीन दिन पहले एक जंगली सुअर का शिकार के दौरान दो साल की मादा तेंदुआ कुएं में गिर गई, जिसकी जानकारी दो दिनों बाद पता चलने पर और परिसर में बदबू फैलने पर इस घटना का पता चला। इस घटना की जानकारी वन विभाग को दी गई, जिसके बाद मादा तेंदुए का पोस्टमार्टम करते हुए उसका अंतिम संस्कार किया गया।
मी नदीम खान, मानद वन्यजीव रक्षक, भंडारा जिल्हा. आज सकाळी पारडी गाव जे लाखांदूर वन परिक्षेत्रात आहे तिथल्या एका शेतात एक बिबट्याचं मृत शरीर एका विहिरीत तरंगताना एका शेतकऱ्याला दिसून आलं. शेतकऱ्यांनी वनाधिकाऱ्यांना फोन केला. त्याच्यानंतर भंडारा मानद वन्यजीव रक्षक मी स्वतः आणि शाहिद खान आम्ही दोघेही भंडाऱ्याचे जे डी सी एफ आहेत उपवनसंरक्षक भलावी साहेब यांच्यासोबत घटनास्थळी जाऊन आलो. घटनास्थळी असं दिसून आलं आहे की आम्हाला वाईल्ड बोर म्हणजे रानडुकराचे तिथे पगमार्क पायाचे खुणा दिसून आल्या सर्वत्र. पोखरून ठेवलेलं होतं काही ठिकाणी रानडुकरांनी आणि त्या बिबट्याचे सुद्धा पगमार्क तिथं दिसून आले. याच्यावरून तो बिबट कदाचित त्याचा पाठलाग करत एका शेताच्या धुरावरून त्या विहिरीत पडला असावा. विहिरीला कठडे आहे पण ते कठडे जास्त हाईटचे असूनही धुराच्या हाईटच्या बरोबरीचे असल्यामुळे कदाचित तिथं तो पडून कदाचित दोन ते तीन दिवस तो असावा. त्यांनी खूप प्रयत्न केले वर येण्याचे आणि सगळ्या बाजूला त्याचे पगमार्कचे आणि नखांचे निशाण आहे, पण तो त्याच्यात अयशस्वी ठरला आणि दोन ते तीन दिवसानंतर आज गावकऱ्यांना ते लक्षात आलं, शेतकऱ्यांना ते लक्षात आलं आणि आज त्याला मग बाहेर काढून त्याचं पोस्टमॉर्टम करून शेवटी अग्नीच्या सुपूर्द करण्यात आलं.
तो प्राइम टाइम न्यूज में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKBNews के साथ। नमस्कार।